तो बदल गया है वर्लकप 2000 थी इसका पूरा पॉइंट स्टेबल अंक तालिका में बड़ा उलट फेर हुआ है मस्ट विन मेंच में पाकिस्तान ने न्यूजिलेंड को बुरी तरह से हरा कर समी फानल का सेनारियो भी चेंज कर दिया है तो क्या है वर्लकप 2000 थी इसके समी फानल में क्वालिफाई करने का समी कलर पाकिस्तान और न्यूजिलेंड के लिए जहां इससे पहले टीम इंडिया वर्लकप 2000 थी इसके समी फानल में क्वालिफाई करने वाली पहली टीम बन गए थी लेकिन अब पाकिस्तान versus न्यूजिलेंड मुकाबले के बार पाकिस्तान की बड़ी जित के बाद अब आटोमेटिकली सौथ अफरीका की टीम भी क्वालिफाय कर चुकी है समी फानल के लिए अब इसे में दो ही अस्तान बचे हैं लेकिन लड़ाई अभी कई टीमों के बीच में तो वहीं वर्लकप 2013 के 36 मैच में अस्ट्रेलिया ने इंग्लेंड को 33 सन से हरा कर इंग्लेंड की टीम को वर्लकप 2013 से बार कर दिया है और इस जित के साथ अस्ट्रेलिया की टीम समी फानल म भी ऑफिशली भार हो गई थी एलिमिनेट हो गई थी वर्ल्ड कप 2000 तो पूरा पॉइंस टेबल आपको दिखाएंगे और बताएंगे जब क्या है सेमी करन सेनारियों सेमी फानल में क्वालिफाइए करने का लिकुन से पहले चलिए एक बार नजल डालेते हैं पाकिस्तान वर्शेश न्यूजिलेंड मुकाबले पर तो न्यूजिलेंड की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 401 रन बना लिए थे यहां पर किसी ने भी सोचा नहीं था कि पाकिस्तान की टीम अब ये मुकाबला किसी भी इस थिती में किसी भी कंडिशन में मुकाबला जीच सकती है लेकिन कहते हैं ना कि कुदरत का निजाम बिल्कुल ऐसा ही हुआ पाकिस्तान की तरफ से फकरजमान से क्या सांदार जबरदस्त हिटिंग बल्लेबजे की मैस में बारिश ज़रूर हुई लिकिन से पहले फकरजमान ने छकों की बारिश कर दी इस मुकाबले में के जबरदस्त पारी खेली फकर जमान में मात रहे एक 80 गेर में 126 रन बनाकर नाबाद रहे जिसमें 8 चोके और 11 लंबे लंबे छक्के लगाए तो ही कप्तान बाबर आजम ने भी 63 गेरों में 6-6 रन बनाए जिसमें 6 चोके और 2 चक्के लगाए ये दोनों ही नाबाद रहे जहां पाकिस्तान की टीम ने मात रहे एक ही विकेट खोये था और 25 दिसमलों तीन ओवर में 200 रन बना लिये थे जिसके चलते डेलेस मेंटर से पा मेनबदी मैच भी चुनेगी और यही हाल फकर जमान का भी ये फकर जमान को भी ड्रोप किया गया था उनके खराफ फोर्म के चलते और बीच में इंजर्ड भी हो गयते लेकिन फकर जमान ने क्या सांदार सबादसर कमबेक क्या है फकर जमान भी अब तक इस वर्ल्ड कप 2013 म अब तक सबसे ज़्यादा छक्या लगाने वाले बल्लेबास कोई और नई बल की हीटमेन रोहिती सरम है जो साथ मैचों में 20 छक्या लगा चुके हैं तो यह श्टेले के डेविड वर्नर भी साथ मैचों में 20 छक्या लगा चुके हैं और तीसरे नंबर पर फकल जमान आ में 15 छटका हैं तो हैं मौमन समी को तीन ही मैच में खिला गया और मौमन समी ने तीन मैच में 14 छटका हैं अब बात केरेंगर न्यूजइलेंड की तो निण covenant की शुरुवाद तो काफी साधाल तरीके से रही थी इस वर्ल्लकप सब 2013 में शुरूबाती चार मेंच तो इस टीम ने बैक टू बैक लगातार जीते थे लिकाद उसके बार आखरी के चार मेंच न्यूजिलेंड के टीम बुरी तरह से हारी है तो यह अस्टेलिया की बात करें तो अस्टेलिया का तो काफी खराब परफॉर्मिंस आथा मेंच फर्व हारने के बार तो हैं इंगलेंड का सवर काफी खराब रहा इंगलेंड के टीम डिफेंडिंग चैंपियन अब तक को वर्ल कप के इतिहास में defending champion का अब तक का सबसे खराब सबसे बुरा performance जाहें इंगलेंड को पहले मेंच में हार मिली ती दूसरे मेंच में इस टेम को जीत मिली ती लेकर उसके बार ये टीम पिछले पांच मुकाबले बैक तूबेक हरकर आ रही है तो इंगलेंड की टीम साथ में से मातर एक ही मेंच जीती है और छे मुकाबला ये टीम हारी है तो पॉइंस टेबल और सेमिफानल सेनारियों की बात करने से पहले अगर आप भी डेली आईपलोर के रिकेट की वर्ल्ड में सबसे फार्स सबसे पह पहले अस्थान पर टीम इंडिया जो गौलिफाइ करचुके समिफानल के लिए 7 मैच के लिए 7 मेच के लिए 7 जीत 14 पॉइंट से पलस 2.102 इनगर नमबर 2 पर साथ अफरीका तो बात करते हैं सबसे पहले ऐस्ट्रेले की तो एस्ट्रेले को समी फानल में क्वालिफाय करने के लिए अगर अपने बाकी बैचे दो मुकाबलों में से मातर एक मैच और जितना है लेकिन अगर अपने बाकी बैचे दो के दो के दो ही मुकाबल हर जादी है तो फिर अस्ट्रील एक की टीम डायेक्ट क्वालिफाइग नहीं कर पाएगी दूसरी टीम पर डिपेंड रहेगी यह किसी भी टीम पर डिपेंटर नहीं रहेगी लेकिन आप वाजिस्तान के लिए क्वालिफाय करना काफी ज़र्ण मुस्किल है यहां पर चांसिस बन जाएगे पाकिस्तान और न्यूजिलेंड दोनों टीमों के तो न्यूजिलेंड का एक मैसे बचाए पाकिस्तान का भी एक मैच बचाए न्यूजिलेंड का आखरी मुकाबला स्री लंका के खिलाफ है और पाकिस्तान का आखरी मैच इंगलेंड के खिलाफ है अब इन मैसे जो टीम अपना आखरी मुकाबला जीत लेगी और जो न्यूजिलेंड का नेटन रेट थोड़ा बेतर है ऐसे में पाकिस्तान की टीम को काफी ज़्यदा बड़े मार्जिन से मुकाबला जीतना होगा आपको बता रहे कि अगर न्यूजिलेंड की टीम अपना आखरी मैच स्री लंका के खिलाफ एक भी रन से अगर जीत जाती है तो फिर पाकिस्तान को अपना आखरी मैच इंगिलेंड के खिलाफ 131 संग के बड़े अंतर से जीतना होगा या फिर 28 ओवर महीं मुकाबला चेस करना होगा तो न्यूजिलेंड अगर अपना आखरी मुकाबला जीत गई तो लगबग आप मान के चाल सकते हैं कि पाकिस्तान के पाकिस्तान के टीम सेमी फाणल के लिए कौलिफाई नहीं कर पाइगी लेकिन अगर ершत्व नुजिलेंड के टीम अपना आखरी मुकाबला हर जाती आपकिस्तान के टीम पाकिस्तान के सेमी फानल के लिए क्वालिफाई कर जाए तो वल्यकप 11 pursue kauft पने स्टेबल काफी दिल